हाँ बच्चों, आप सभी को सुप्रभात। आप सभी को Maa Gayatri Public School के यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो बने रहें ऐसे ही क्वेश्चन श्रृंखला की ओर। तो आप देखेंगे वार्षिक परीक्षा में आने वाले कुछ संभावित प्रश्नों के बारे में परिचर्चा किया जा रहा है, जो वीडियो के माध्यम से आपको तक पहुंचाया जा रहा है। तो देखेंगे आज Class 04 के इंग्लिश सब्जेक्ट के कुछ संभावित प्रश्न हैं जिसके बारे में आज हम परिचर्चा करेंगे और आप अच्छी तरह से उसको अपने नोटबुक में मेंशन कर लेंगे ताकि आपको परीक्षा में आसानी हो अच्छे से अच्छे अंक को प्राप्त करने के लिए। तो चलते हैं क्वेश्चन की ओर बच्चों, क्वेश्चन की ओर चलेंगे, देखेंगे क्वेश्चन क्या है। देखेंगे फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा, यहाँ पे ध्यान देंगे कि आंसर the following questions, यानी निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें, यानी नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर देना है। तो देखेंगे नीचे लिखे हुए प्रश्न कौन से हैं, यहाँ पे ध्यान देते हैं कि फर्स्ट क्वेश्चन आपके लिए ये रहा कि हु वाज विजिटिंग करण। बोल रहा है कि करण यानी कि करण विजिटिंग, यानी कि विजिटिंग मतलब यात्रा करना हो रहा है, यात्रा करना। तो करण जो है वह करण के पास कौन यात्रा कर रहे थे? तो देखेंगे कि mother was visiting Karan in morning, यानी करण की जो माँ है वो सुबह में करण के पास यात्रा करके आ रही थी। कौन? करण की माँ। तो याद रखेंगे बच्चों, आपको ये सभी क्वेश्चंस जो हैं वो आपके बुक के अकॉर्डिंग बनाए गए हैं, न कि विदाउट ऑफ बुक है, ये बुक के अकॉर्डिंग ही आंसर देना होगा। तो चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन आपका ये रहा कि why did the bank manager and baker arrival late, यानी कि बैंक मैनेजर और बेकर जो बेकरी होता है वो बेकर क्यों लेट आगमन किए, यानी क्यों लेट पहुंचे, क्यों देर से आए, ये क्वेश्चन कह रहा है। तो देखेंगे कि क्यों देर से आए हुए थे वहां पे। तो ध्यान देंगे कि bank manager and baker were the last arrive, यानी कि बैंक मैनेजर और बेकर सबसे अंत में वहां पे पहुंचे, because क्योंकि scooter had given them some trouble, उनके स्कूटर जो थे उनमें कुछ खामियां या खराबी आ गई थी जिसके कारण वे देर पहुंचे। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगले क्वेश्चन की ओर ध्यान देंगे बच्चों, सी नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। देखेंगे कि which is the great Indian kite festival, यानी कौन से भारत के सबसे बड़े पतंग के त्यौहार के नाम से जाने जाते हैं या भारत के सबसे महत्वपूर्ण, भारतीय महत्वपूर्ण पतंग के त्यौहार के नाम से जाने जाते हैं। तो देखेंगे यहाँ पे कि भारतीय कौन से वैसा त्यौहार है जो पतंग के नाम से जाने जाते हैं, यानी कि काइट फेस्टिवल के नाम से जाने जाते हैं। तो देखेंगे यहाँ पे काइट फेस्टिवल के नाम से क्या जाने जाते हैं कि Makar Sankranti is the great Indian kite festival, यानी कि मकर संक्रांति जो है वह ग्रेट इंडियन काइट फेस्टिवल के नाम से जाना जाता है, यानी कि महान भारतीय पतंग त्यौहार के नाम से जाना जाता है। तो समझेंगे बच्चों, मकर संक्रांति को हम लोग काइट फेस्टिवल भी कहते हैं। तो इस प्रकार से अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। अगले क्वेश्चन कि पीवी देखेंगे यहाँ पे what are the name of Sindhu's parents, यानी कि सिंधु के माता पिता का नाम क्या है। तो देखेंगे अकॉर्डिंग टू your lesson, ये आपके लेसन के अनुसार ही आंसर को डील किया जा रहा है। तो उस लेसन में उनके माता पिता का नाम कुछ इस प्रकार था कि P V Raman and P Vijaya, यानी कि पी वी रमन उनके पिता थे और पी विजया उनकी माता जी थी। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्लियर हुआ। तो चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगले क्वेश्चन आपका ये रहा कि who was Abu Hasan, यानी कि अबू हसन कौन था। तो देखेंगे आपको ये lesson to according according to lesson, यानी कि आपके पाठ के अनुसार इसे उत्तर देना है कि अबू हसन कौन था। तो देखेंगे कि Abu Hasan was Nuzhat husband, यानी जो है अबू हसन किसके पति थे, तो नुजहत के पति थे। याद रखेंगे बच्चों अकॉर्डिंग टू your lesson, यहाँ पे नुजहत देखेंगे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगले क्वेश्चन आपका ये रहा कि how is Kathakali words formed, यानी कि कथकली शब्द का निर्माण कैसे हुआ है। कथकली शब्द का निर्माण कैसे हुआ है। तो देखेंगे आंसर की ओर ध्यान देंगे बच्चों कि words Kathakali formed from two Malayalam words, यानी कि कथकली शब्द दो मलयालम शब्दों के द्वारा निर्माण हुआ है। वो शब्द दो कौन कौन है बच्चों, देखेंगे। तो हम यहाँ पे इंडिकेट आपको करते हैं कथा, क्या है कथा। कथा मीन्स आप समझते होंगे ये कथा आपका क्षेत्रीय लैंग्वेज है, इसे हम लोग स्टोरी के नाम से अंग्रेजी में समझते हैं। यानी कथा मीन्स कहानी और स्टोरी मीन्स भी कहानी। तो कहानी यानी कि कथा एंड और किस चीज़ से, तो कली, कली मतलब होता है प्ले, प्ले मतलब होता है खेलना, यानी कि कथा को खेलना ही, यानी कि किसी कहानी को खेलते हुए कह देना ही कथकली कहा जा रहा है, कथकली कहलाता है। तो इस प्रकार से कथा और कली ये दोनों मलयालम वर्ड्स थे, इन दोनों को कॉम्बिनेशन करके और कथकली बना है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जी नंबर देखेंगे कि which season does the poem describe. बोल रहा है कि कौन से ऋतु, कौन से ऋतु और पोयम इस कविता, कौन से ऋतु कविता को विस्तारित करता है। तो आप देखेंगे अकॉर्डिंग टू your lesson, आपके लेसन में क्या था कि कौन सी ऋतु आपके कविता को विस्तारित करता है। तो हम ध्यान देंगे कि कौन सी ऋतु कविता को विस्तारित करता है। The spring season describe in the poem, यानी कि जो वसंत ऋतु है वो कविता को विस्तारित करते हैं, वसंत ऋतु कविता को विस्तारित करते हैं। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन आपका ये रहा कि how many sons did the old farmer have, यानी कि वृद्ध किसान के पास या वृद्ध किसान के कितने पुत्र थे। वृद्ध, वृद्ध मतलब बूढ़ा किसान हम लोग समझते हैं, वृद्धा किसान हम लोग समझते हैं। तो वृद्ध किसान के पास कितने पुत्र थे, तो आंसर की ओर चलते हैं। आंसर में देखेंगे कि old farmer had four sons, यानी कि वृद्ध किसान के कितने पुत्र थे बच्चों, चार पुत्र थे। वृद्ध किसान के कितने पुत्र थे, चार पुत्र थे। तो चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन आपका ये रहा कि who on at last, सबसे अंत में कौन जीता, सबसे अंत में जो है वो कौन जीत गया था। तो अकॉर्डिंग टू your lesson, आपके लेसन के अनुसार यह क्वेश्चन को डील किया जा रहा है। तो आपको लेसन के अनुसार ये जो सबसे अंत में जीता था जिसका नाम टॉम था, तो टॉम देखेंगे, टॉम ऑन the last, यानी कि सबसे अंत में कौन जीता, टॉम जीता। याद रखेंगे बच्चों, सबसे अंत में कौन जीता था, टॉम जीता था। तो चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन क्या है कि what was the flock of pigeons, flock of क्या है, पिजन्स, यानी कि कबूतरों का झुंड। क्या हुआ, कबूतरों का झुंड। फ्लॉक ऑफ पिजन मतलब कबूतरों का झुंड। सर्चिंग यानी कबूतरों का झुंड क्या खोज रहा था, कबूतरों का झुंड क्या खोज रहा था। तो देखते हैं इसके आंसर की ओर चलते हैं कि a flock of pigeon was a wandering wandering in search of food, यानी कि कबूतरों का झुंड एक आश्चर्यजनक भोजन की तलाश कर रहा था, एक आश्चर्यजनक अद्भुत भोजन की तलाश कर रहा था। समझ गए बच्चों? तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
अगले क्वेश्चन आपका ये रहा, यहाँ पे हम इंडिकेट करते हैं ताकि आपको ध्यान आकर्षित हो जाए यहाँ पे। तो देखते हैं सेकेंड नंबर क्वेश्चन की ओर बच्चों कि write T for true and F for false statement, यानी सही कथनों के सामने टी और गलत कथनों के सामने एफ का निशान लगाएं। तो देखते हैं हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्या है फर्स्ट क्वेश्चन कि it is on the bank of the river Weser in France, यानी कि यह फ्रांस एक क्या है, देश है। फ्रांस क्या है, देश है। तो यह फ्रांस में कौन सी नदी, तो वेजर नदी के किनार पर है। तो क्या है ये, बिल्कुल आपका जो है गलत है, क्योंकि फ्रांस में जो है वेजर नदी नहीं है। तो इस तरह से हम लोग इसको फॉल्स करेंगे क्योंकि ये जर्मनी में है, तो इसलिए इसे हम लोग फॉल्स करने के लिए क्या करते हैं संकेत बच्चों, एफ। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन यानी बी नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। The mouse did not help the pigeon, यानी कि चूहे कबूतर को सहायता नहीं किया या सहायता प्रदान नहीं किया। तो ये आपको अकॉर्डिंग टू your lesson जो चूहा था वो कबूतर को सहायता प्रदान किया था, इसलिए यह जो है स्टेटमेंट फॉल्स हो गया। तो फॉल्स के लिए आप जानते ही हैं बच्चों कि हम लोग एफ के सूचित करते हैं। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन आपका ये रहा कि there lived a young farmer in a village. बोल रहा है कि एक गांव में एक युवा किसान रहता था। युवा मतलब जवान आप समझेंगे। तो एक गांव में एक जुआ किसान रहता था। जी नहीं, आपको जब लेसन पढ़ाया गया होगा क्लास में तो आप ध्यान दिए होंगे कि जुआ किसान नहीं बल्कि एक वृद्ध किसान रहता था। तो ये आपका फॉल्स हो गया कि एक गांव में एक जुआ किसान नहीं रहता था, एक वृद्ध किसान रहता था। तो इसलिए हम लोग इसे फॉल्स लिखेंगे और फॉल्स के लिए हम लोग एफ लिखते हैं, डिनोट करते हैं। तो चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, यानी कि डी नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे बच्चों कि Abu Hasan was Khalifa's favourite, यानी कि अबू हसन जो थे वो खलीफा के फेवरेट थे, यानी कि उसके पसंदीदा थे, वे उन्हें चाहते थे। तो ये बिल्कुल सत्य है कि अबू हसन जो थे वो खलीफा के बिल्कुल फेवरेट थे, खलीफा उन्हें बहुत चाहते थे, तो इसलिए हम लोग इन्हें ट्रू लिखेंगे। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि Sindhu is a player of hockey, यानी सिंधु हॉकी का एक खिलाड़ी है। तो जी नहीं, सिंधु हॉकी का खिलाड़ी नहीं था अकॉर्डिंग टू your lesson, इसलिए हम लोग इसे फॉल्स लगाकर चलेंगे, फॉल्स, एफ फॉर फॉल्स। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन यानी कि जी नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। जी नंबर क्वेश्चन यहाँ पे ध्यान देंगे कि Hamelin is a beautiful town. Hamelin एक शहर है, हैमलिन जो है वह एक क्या है, जगह का नाम है। तो यह एक सुंदर नगर है, नहीं सुंदर नहीं था, इसलिए इसमें हम लोग, सॉरी सुंदर था, सुंदर एक शहर था, तो इसलिए हम लोग इसमें सही लगाएंगे। Hamelin is a beautiful town, यानी कि हैमलिन जो था वो बिल्कुल एक सुंदर शहर है, तो इसलिए हम लोग इसमें ट्रू लगाएंगे। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन आपको ये रहा, ध्यान देंगे अगले क्वेश्चन पे कि the rats followed the paper, बोल रहा है पाइपर, यानी कि चूहे बांसुरी वाले को फॉलोड यानी कि पालन किया। बांसुरी वाले जो बजाते थे बांसुरी, उसके पीछे वे लोग आगे, अब जब लेसन को टीच किया गया होगा, पढ़ाया गया होगा, तो आप ध्यान दिए होंगे कि ब्लैक पेपर जो थे, बांसुरी वाले जो थे, चूहा जब बांसुरी को बजाया जाता था तो सभी चूहे उसका अनुसरण करते थे, अनुकरण करते थे। तो इस प्रकार से रैट फॉलोड द पेपर यानी कि चूहे जो है बांसुरी वालों को पालन करते थे, इसलिए इसमें आप ट्रू लिख सकते हैं। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन देखेंगे बच्चों कि the old farmer was very poor, यानी कि जो वृद्ध किसान बहुत गरीब था। जी नहीं, बहुत तो गरीब नहीं था, गरीब था लेकिन बहुत गरीब नहीं था, वह एक साधारण किसान था, इसलिए यह आपका जो है फॉल्स हो गया। तो फॉल्स के लिए हम एफ यहाँ पे डिनोट कर सकते हैं, तो एफ को डिनोट करेंगे बच्चों, एफ। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि the old farmer was very proud of his son, यानी कि जो वृद्ध किसान हैं वो अपने पुत्र पर बहुत गर्व रखते थे, यानी ये बिल्कुल सत्य है स्टेटमेंट, तो इसलिए हम लोग इसमें यहाँ पे टू लगा सकते हैं, ट्रू जिसे हम लोग कहते हैं कि वृद्ध किसान अपने पुत्र पर बहुत गर्व रखते थे या गौरवान्वित महसूस करते थे। तो ये आपका स्टेटमेंट जो था बिल्कुल ट्रू था, तो ट्रू के लिए हम लोग टी को डिनोट करते हैं। तो चलते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर कि अगले क्वेश्चन है कि merchant had only two sons, यानी मर्चेंट मीन्स एक होता है एक बड़ा व्यापारी, यानी कि जो व्यापारी था, व्यापारी के सिर्फ दो लड़के थे। तो जी बिल्कुल व्यापारी के सिर्फ दो लड़के थे, इसलिए हम लोग इसमें भी ट्रू लगाएंगे। अब चलते हैं इसके व्याकरण की ओर यानी ग्रामर की ओर बढ़ते हैं। तो ग्रामर की ओर बढ़ने से पहले आप यहाँ पे ध्यान को आकर्षित कर लेंगे, देखेंगे थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या है कि ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश, यानी अंग्रेजी में अनुवाद करें। इसको ट्रांसलेशन हम लोग समझते हैं, यानी जो हिंदी दिए हुए हैं उसको हम लोग कन्वर्ट कर देना है इंग्लिश ग्रामर के अकॉर्डिंग इंग्लिश में। तो वह जाता है, देखिए वह जाता है पास्ट प्रेजेंट इंडिफिनिट का अफर्मेटिव सेंटेंस है। तो इस प्रकार से हम देखेंगे कि he goes, वह जाता है, सीता सुंदर, सी-, सीता पुस्तक पढ़ती है, सॉरी सीता पुस्तक पढ़ती है। तो देखेंगे कि भी क्या है, प्रेजेंट इंडिफिनिट का अफर्मेटिव सेंटेंस है। तो Sita reads a book, Sita पुस्तक पढ़ती है। वे लोग खेल रहे हैं, तो देखेंगे ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है। तो देखेंगे यहाँ पे they are playing, वे लोग खेल रहे हैं। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। ये अगले क्वेश्चन यहाँ पे रहा कि जनवरी का महीना है तो it is January, very simple, जनवरी का महीना है। इसी प्रकार से दस बजा है तो देखेंगे it is ten o'clock, दस बजा है या दस बजे हैं, इस प्रकार से ट्रांसलेट किए जाते हैं। तो चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि मैं एक शिक्षक बनूंगा तो I shall be a teacher, very simple, देखेंगे आप shall I shall be a teacher, मैं एक शिक्षक बनूंगा। तो इस प्रकार से ये विदाउट ऑफ टेंस है, यानी टेंस से निचली सीढ़ी की ओर ट्रांसलेशन बनाया जा रहा है। तो चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन आपका ये रहा कि यह मेरी पुस्तक है तो this is my book, very simple translation है। तो इस प्रकार के ट्रांसलेशन आपको एग्जाम में आ सकते हैं। तो अच्छे से अच्छे अंकों को प्राप्त करने के लिए इस प्रकार के और ट्रांसलेशन को अपने नोटबुक पर नोट करके और बनाते रहें और अभ्यास करते रहें ताकि आपको किसी प्रकार की कोई कठिनाई न हो। तो चलते हैं अगले ट्रांसलेशन की ओर कि राम के पास दो बैल हैं तो राम हैज टू ऑक्सेन, यानी राम के पास दो बैल हैं। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि वह अमीर आदमी है तो he is a rich man, वह एक अमीर आदमी है। इस प्रकार से देखेंगे अगले कि इस नदी का पानी गंदा है तो the water of this river is dirty. क्या होगा बच्चों? The water of this river is dirty, यानी इस नदी का पानी गंदा है। तो चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन के लिए आप यहाँ पे बने रहेंगे। देखते हैं अगले क्वेश्चन क्या है। अगले क्वेश्चन पर आप ध्यान देंगे बच्चों, फोर्थ नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फोर्थ नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगर अभी तक आप लोगों ने लाइक और Subscribe नहीं किया है तो लाइक और Subscribe कर दें और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर दें ताकि आपके दोस्तों के पास भी कोई भी नोटिफिकेशन फटाफट मिलता रहे। तो चलते हैं क्वेश्चन की ओर कि गिव the definition, यानी कि परिभाषा दें। तो परिभाषा देखिए हमें किस चीज़ को देना है। फर्स्ट में यहाँ पे है नाउन। तो नाउन को हम लोग देखिए क्या समझते हैं। नाउन मीन्स होता है वैसे संज्ञा। तो देखेंगे कि a noun is the naming of any things या noun is the name of any person, place और थिंग्स is called noun. यानी कि कोई भी वस्तुओं के नाम को हम लोग संज्ञा कहते हैं या कोई भी संज्ञा किसी वस्तु के नाम को डिनोट करता है। यानी दुनिया की तमाम चीज़ें जो हैं वह संज्ञा है, चाहे वह कोई भी संज्ञा हो, गणनीय संज्ञा हो जिसको हम लोग काउंटेबल नाउन कहते हैं, या अगणनीय संज्ञा हो अनकाउंटेबल नाउन कहते हैं, लेकिन वो है तो संज्ञा ही। जैसे आप संज्ञा में पेंसिल, कटर, रबड़ कुछ भी कह सकते हैं, चावल, दाल, रोटी, आलू, बैगन, टमाटर, स्कूल, विद्यालय कुछ भी कह सकते हैं, ये सभी संज्ञा है। रमेश, कमलेश, महेश, पटना सभी संज्ञा कहलाते हैं। तो समझेंगे कि दुनिया की तमाम चीजें संज्ञा होती हैं। चलेंगे जैसे यहाँ पे ध्यान देंगे क्या है, एग्जाम्पल के लिए आपको दिखाएं कि काऊ, काऊ भी एक संज्ञा है, गाय होता है, बुक भी एक संज्ञा है, चेयर भी संज्ञा है, गंगा भी संज्ञा है। इस प्रकार से दुनिया की तमाम चीजें संज्ञा होती हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर अगले क्वेश्चन आपका यह है कि सिंगुलर नंबर क्या है। देखिए सिंगुलर नंबर, नंबर कितने प्रकार के होते हैं अंग्रेजी में? सिंगुलर नंबर और प्लूरल नंबर दो प्रकार के होते हैं। सिंगुलर नंबर मीन्स होता है एक वचन और प्लूरल नंबर मीन्स होता है बहुवचन। तो देखिए सिंगुलर नंबर क्या होता है। सिंगुलर नंबर, देखिए singular number denote only one thing और पर्सन। सिंगुलर नंबर सिर्फ एक ही व्यक्ति या वस्तु का बोध करता है। तो हम लोग इसे कह सकते हैं कि it denotes one thing is called singular number, यानी कि यह सिर्फ एक वस्तु का बोध करेगा जो सिंगुलर नंबर कहलाएगा, यानी कि एक वचन कहलाएगा। आप इस प्रकार से लिख सकते हैं, जैसे मैन, तो मैन मतलब आदमी, और उसी को मेन कर देंगे तो एक से अधिक आदमी हो जाते हैं तो प्लूरल नंबर बन जाते हैं। जैसे बुक, बुक मीन्स पुस्तक हो गया, और बुक्स कर देंगे तो बहुत सारे पुस्तकें हो गए। तो इसी प्रकार से देखेंगे अगले क्वेश्चन की ओर बने रहेंगे आप। देखेंगे अगले क्वेश्चन क्या है बच्चों, इंग्लिश ग्रामर। देखिए इंग्लिश ग्रामर क्या है, तो देखेंगे यहाँ पे कि by which we know about reading, writing and speaking is called an English grammar, यानी कि जिसके द्वारा हम लोग पढ़ना, लिखना और बोलना समझते हैं या सीखते हैं या जानते हैं, वह अंग्रेजी व्याकरण कहलाता है। तो इस प्रकार से चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन आपका ये रहा लेटर। तो लेटर मीन्स वर्ण। हम लोग अंग्रेजी में लेटर किसे कहते हैं? लेटर हम लोग समझते हैं कि लेटर के कितने काइंड्स हैं, थ्री काइंड्स हैं। तो कौन कौन थ्री काइंड्स हैं? तो आपको वॉवेल लेटर, कॉन्सोनेंट लेटर और सेमी वॉवेल लेटर, इस प्रकार से तीन उसके काइंड्स हैं। तो चलते हैं लेटर की ओर। तो a smallest unit of grammar, देखेंगे यह आपके वेरी शॉर्ट कि स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ ग्रामर, यानी कि ग्रामर के सबसे छोटी इकाई को क्या कहा जाता है बच्चों? लेटर कहा जाता है। ग्रामर के सबसे छोटी इकाई को लेटर कहा जाता है। तो अब चलते हैं इसके अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन थे यानी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन क्या है कि राइट the opposite, यानी कि उल्टा लिखें। कोल्ड मीन्स, देखिए कोल्ड मीन्स ठंडा, तो हॉट मीन्स गर्म, यानी गर्म। डार्क मीन्स होता है अंधेरा, लाइट मीन्स प्रकाश, लॉस मीन्स होता है हानि, प्रॉफिट मीन्स होता है लाभ, फास्ट मीन्स होता है तेज, स्लो मीन्स होता है धीरे, इनोसेंट मतलब होता है निर्दोष, गिल्टी मीन्स दोषी, काइंड मीन्स दयालु, क्रूएल मीन्स निर्दयी, हार्ड मीन्स कठोर और सॉफ्ट मीन्स मुलायम, और गुड मीन्स अच्छा, बैड मीन्स खराब, लाफ मीन्स हंसना, वीप मीन्स रोना, इल मीन्स बीमार और हेल्दी मीन्स स्वस्थ। तो इस प्रकार से चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, यानी सिक्स नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे।
कि सिंगुलर टू प्लूरल यानी कि एक वचन से बहुवचन बनाना है, तो रोज एक वेरी सिंपल है, रोज में हम लोग एस लगा दिए तो रोजेज हो गया, यानी एक गुलाब से एक से अधिक गुलाब बन गए। तो फॉक्स को हम लोग ई यहाँ पे फॉक्स में ई एस जोड़ देते हैं तो फॉक्सेज बन जाता है। टैक्स में ई एस जोड़ देते हैं तो टैक्सेस बन जाता है। वेज में एस जोड़ देते हैं क्योंकि वाई के पहले वॉवेल है तो वाई के पहले वॉवेल हो तो एस जोड़कर प्लूरल नंबर बनाया जाता है। ठीक उसी प्रकार से रे को रेज हो गया। और स्टोरी देखिए अगर वाई के पहले कोई कॉन्सोनेंट हो तो वाई को हटा करके आई ई एस जोड़कर प्लूरल नंबर बनाया जाता है। और लेडी के पहले भी देखिए वाई के पहले डी है तो डी को हटा के आई ई एस जोड़कर प्लूरल नंबर बनाए। और जिस सिंगुलर नाउन के अंत में एफ या एफ ई होता है तो एफ या एफ ई को हटाकर भी ई एस जोड़कर प्लूरल नंबर बनाते हैं। तो काफ को काफ्स हो गया और लीफ को हम लोग एफ को हटा करके भी ई एस जोड़ लेंगे लीव्स, और नाइफ को भी, भी एफ ई हटा करके और भी ई एस जोड़ लेंगे, नाइफ्स मीन्स चाकू। तो इस प्रकार से चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन पे ध्यान देंगे यहाँ पे बच्चों कि चेंज दी जेंडर, यानी कि जेंडर मतलब होता है लिंग, लिंग को बदलना है तो ये स्त्रीलिंग और पुल्लिंग देखते हैं हम लोग तो किस प्रकार बदलते हैं कि डॉग, डॉग मीन्स कुत्ता तो बीच मीन्स कुत्ती, ऑक्स मीन्स होता है बैल तो काउ मीन्स हो गया गाय, लायन मीन्स शेर तो लायनेस मीन्स शेरनी, पोएट मीन्स कवि तो पोएटेस मीन्स कवित्री, एक्टर मीन्स अभिनेता तो एक्ट्रेस मीन्स अभिनेत्री, सन मीन्स हो गया लड़का या पुत्र तो डाउटर मीन्स पुत्री या लड़की हम लोग समझ सकते हैं, या बेटी इसको कह सकते हैं हम लोग। तो अंकल मीन्स हो गया चाचा या चाचू, तो जबकि आंट मीन्स हो गया चाची, और मास्टर मीन्स हो गया मालिक, और मिस्ट्रेस मीन्स हो गया मालकिन। तो ठीक इसी प्रकार से अगला है किंग, किंग मीन्स हो गया राजा, और क्वीन मीन्स हो गया रानी, और पैट्रॉन मतलब हो गया रक्षक, और पैट्रोनेस मतलब हो गया रक्षिका, यानी कि जो उनके स्त्रीलिंग हुए। तो इस प्रकार से फोर क्लास के इंग्लिश सब्जेक्ट का क्वेश्चनों का श्रृंखला समाप्त होता है। तो बने रहेंगे अगले नेक्स्ट वीडियो के लिए। Maa Gayatri Public School के यूट्यूब चैनल को Subscribe कर दें ताकि अगले वीडियो आपको जल्द से जल्द नोटिफिकेशन में जारी कर दिया जाए और सभी सब्जेक्ट को आप अच्छी तरह से प्रिपेयर कर सके और अच्छे से अच्छे अंक को प्राप्त कर सकें। धन्यवाद।